हाय एवरीवन, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, कुशल मंगल होंगे। हम रोज़ाना की तरह आज फिर एक स्टोरी लाए हैं जो है THE OLD WOMAN'S HUT, यानी एक बूढ़ी औरत की कुटिया या झोपड़ी। हम रोज़ाना इंग्लिश तो पढ़ना चाहते हैं पर पढ़ नहीं पाते, उसका कारण क्या है? पहला कारण हो सकता है कि आपकी जो वोकाबुलरी है वो नहीं है। वोकाबुलरी मतलब जैसे ये काइंड वर्ड है, इसका आपको अर्थ पता होना चाहिए और किस तरह से सेंटेंस में उसको यूज करना चाहिए, तब ये आप किसी भी सेंटेंस का अर्थ निकाल सकते हैं। दूसरा कारण आपका इंग्लिश ना बोल पाने का वो है आपका डेली प्रैक्टिस ना करना। अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हैं, इंग्लिश की रीडिंग प्रैक्टिस करते हैं, तो ज़्यादा दिन नहीं लगेंगे कि आप इंग्लिश ना बोल पाएँ या इंग्लिश में बात ना कर पाएँ। आज मैं जो स्टोरी लाया हूँ उसमें मैं हर एक चीज़ आपको एक्सप्लेन करूँगा, word to word Hindi translate करके दिखाऊँगा और इसी तरह की मैं रोज़ाना वीडियो लाता रहता हूँ। अगर आप पहली बार आए हैं और इंग्लिश सीखने के इच्छुक हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। शुरू करते हैं आज की story. Vikramaditya was a kind and justice loving king. Vikramaditya एक दयालु और न्यायप्रिय राजा थे। जस्टिस न्याय, लविंग प्रिय, किंग राजा। तो विक्रमादित्य कैसे राजा थे? एक न्यायप्रिय राजा थे। Even the gods descended from heaven, यहाँ तक कि भगवान भी स्वर्ग से उतरे। To get some issues judged by him, यहाँ तक कि भगवान भी स्वर्ग से उतरे कुछ मुद्दों पर न्याय करवाने के लिए। इतने ईमानदार थे जो हमारे विक्रमादित्य राजा थे। डिसेंडेड होता है, डिसेंडेड होता है उतरना, हेवन होता है स्वर्ग, और इश्यूज मुद्दे, जज्ड, जज्ड मतलब किसी चीज़ का न्याय जो करवाने की जो क्रिया है वो जज मतलब न्याय करवाना। तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, जब अगर हम इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो हमारे पास वोकाबुलरी का भंडार होना चाहिए। और वो कैसे आएगा? आप हमारी वीडियो देखेंगे तब, या फिर आप अगर किसी भी न्यूज़पेपर को या फिर किसी भी स्टोरी को खुद से भी पढ़ते हैं तब भी आपको उससे काफ़ी हेल्प मिलेगी। जब मैं कोई भी स्टोरी लाता हूँ, आपने देखा होगा मैं हर एक वर्ड को आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे मेरा इसमें हेवन, डिसेंडेड ये आए हैं, मैं इनको सबको लिखूंगा क्योंकि ये एक बार आए हैं और हमेशा इनका अर्थ यही रहने वाला है। वंस, एक बार, he decided to build a beautiful palace on the river bank. एक बार he decided to build a beautiful palace, एक बार उन्होंने एक सुंदर महल बनाने का निश्चय किया ऑन द रिवर बैंक, नदी के तट पर। रिवर बैंक होता है नदी का तट। ये राजा विक्रमादित्य हैं और ये वो बूढ़ी औरत हैं जिनकी वो हट है, कुटिया है।
The minister got the work started at once. मंत्री ने तुरंत कार्य करवाना प्रारंभ कर दिया। एट वंस होता है तुरंत। They went there to examine the site. वे वहाँ निर्माण स्थल पर जांच करने या मुआयना करने के लिए गए। साइट होता है निर्माण स्थल, एग्जामिन जांच करना या परीक्षण करना या मुआयना करना। एवरीथिंग वाज परफेक्ट, सब कुछ ठीक था। But there arose a problem, लेकिन वहाँ एक समस्या आ खड़ी हुई। अरोज होता है खुद ब खुद आ खड़ी हो जाना कोई चीज़। There was a hut of an old woman, वहाँ पर एक बूढ़ी औरत की कुटिया थी। नियर द पैलेस साइट, महल के निर्माण स्थल के पास में एक बूढ़ी औरत की कुटिया थी। पैलेस होता है महल और साइट आप जानते ही हैं निर्माण स्थल, और हट हमारा कुटिया। It was spoiling the grace of the palace, यह महल की शोभा को ख़राब कर रही थी। जो कुटिया थी वो महल की शोभा को ख़राब कर रही थी। स्पॉइल होता है बिगाड़ना, ख़राब करना। ग्रेस शोभा या भव्यता, पैलेस हमारा महल था ही। The minister reported the matter to the king, मंत्री ने इस मामले की सूचना राजा को दी कि ऐसे ऐसे जब वो कोई महल बन रहा है और उसके पास में कोई झोपड़ी वगैरह हो तो हर किसी को लगेगा कि भाई वो उसकी महल की शोभा ख़राब हो रही है। तो जो ये मैटर था, the minister reported the matter to the king, मंत्री ने इस मामले की सूचना किंग राजा को दी, जो राजा थे हमारे विक्रमादित्य, अभी हमने जो लास्ट में देखे थे। The king sent for the old woman, sent for, send for होता है बुलवाना। The king sent for the old woman, राजा ने उस बूढ़ी औरत को बुलवाया। And try to buy her hut, और उनकी जो कुटिया थी उसको खरीदने की कोशिश की। खरीदना इन सेंस की खरीदने के बाद उसको वहाँ से हटा देंगे और वहाँ अपना जो महल वो पैलेस बना रहे थे वो बना देंगे। And try to buy her hut, और उनकी कुटिया को खरीदने की कोशिश की। एट ए गुड प्राइस, एक अच्छे दामों में उनकी कुटिया को खरीदने की कोशिश की। The old woman was an adamant character, जो वो बूढ़ी औरत थी एक हठी स्वभाव की थी। उस उम्र में सबका यही स्वभाव हो जाता है। The old woman was a adamant, adamant होता है जिद्दी, हठी, करेक्टर चरित्र स्वभाव, तो वे एक हठी स्वभाव की थीं। सी सैड, उन्होंने कहा, पार्डन मी योर ऑनर, मुझे क्षमा करें जज साहब। योर ऑनर कोर्ट में भी बोला जाता है योर ऑनर आपके सम्मान में। पार्डन मी योर ऑनर, मुझे क्षमा करें जज साहब या राजा।
Your offer is not acceptable to me, आपका प्रस्ताव मेरे लिए स्वीकार्य नहीं है, ऐसा जो वो बूढ़ी औरत थी, ओल्ड वुमेन थी, उन्होंने कहा। The hut is more dear to me than my life, जो कुटिया है, कुटिया मुझे अधिक प्रिय है, मेरे प्राणों से या मेरे जीवन से अधिक प्रिय है। I lived all my life in it, मैंने अपनी पूरी जीवन इसमें बिताया है। And I want to die in it, और मैं इसी में मरना चाहती हूँ। It is the only memory of my late husband, यह केवल एकमात्र यादगार है मेरे स्वर्गीय पति की। लेट मतलब लेट जहाँ लग जाता है स्वर्गीय हो जाता है कि वो एक्सपायर हो गए, जैसे लेट फादर लेट मदर भी लगाते हैं। It is the only memory, यह केवल एकमात्र यादगार है ऑफ my late husband, मेरे स्वर्गीय पति की, ऐसा उस बूढ़ी औरत ने कहा। The king thought for quite some time and spoke, राजा ने कुछ देर सोचा और बोले, Let people see my palace, लोगों को मेरा महल देखने दो। And her hut standing side by side, लोगों को मेरा महल देखने दो और पास में खड़ा हुई उनकी कुटिया को भी देखने दो, ऐसा राजा ने बोला। They will appreciate my taste for beauty and love for justice, वे सुंदरता के लिए मेरे स्वाद और न्याय के लिए मेरे प्यार की सराहना करेंगे, ऐसा राजा ने कहा। अप्रिसिएट होता है सराहना या फिर प्रशंसा, जस्टिस आप जानते ही हैं न्याय, ब्यूटी सुंदरता। ये हमारी आज की स्टोरी थी और उसके बाद ये एक मॉरल स्टोरी है, तो इसका एक जो सार होता है वो भी इसमें दिया होता है, तो उसको हम जानने वाले हैं। अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन दबा लीजिए ऑल करके, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ सारे नोटिफिकेशन मिले। इसका जेस्ट देखते हैं, जेस्ट क्या है। द जेस्ट, द जेस्ट होता है सार। ए मैन अचीव्स ग्रेटनेस, एक आदमी महानता पाता है, when he begins to value the thoughts and sentiments of others, एक आदमी महानता तब पाता है जब वह दूसरे के विचारों और भावनाओं को महत्व देना शुरू कर देता है, तब वह महानता पाता है। फॉर जस्टिस, न्याय के लिए, ऑल आर इक्वल, न्याय के लिए सभी समान हैं। जस्टिस होता है हमारा न्याय और इक्वल समान। For justice all are equal, न्याय के लिए सब समान हैं। Vikramaditya could have easily got the old woman's hut removed, Vikramaditya बड़ी आसानी से बुढ़िया की झोपड़ी को हटवा सकते थे, बट लेकिन that would have destroyed his image as a justice loving king, लेकिन उस एक न्यायप्रिय राजा के रूप में उनकी छवि को नष्ट कर देता। अगर वो उनकी कुटिया को हटवा देते तो क्या था, जैसे भगवान भी उनसे कुछ मुद्दों पर न्याय करवाने के लिए धरती पर आए थे, तो वो उनकी उस छवि को नष्ट कर देता। यही था हमारी आज की स्टोरी का सार। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करना और एक व्यक्ति को शेयर ज़रूर करना। और अगर आप रोज़ाना इस तरह की वीडियो पाना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए ताकि आपका वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मिलते हैं कल इसी तरह एक नई वीडियो के साथ, और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। Thanks for watching this video. Have a nice day.